मेरी आँखों का हर आँसू तेरे प्यार की निशानी है, जो तू समझे तो मोती है और ना समझे तो पानी है। ये शायरी एकदम फिट बैठती है मकसूदना उतराव हंडिया प्रयागराज निवासी मुलायम सिंह यादव पर और हैदराबाद की रहने वाली पाकिस्तानी लड़की इकरा जीवानी पर। ये कहानी कुछ ऐसी है कि इंडियन लड़का, भारतीय लड़का पाकिस्तानी लड़की के साथ मोबाइल में गेम खेलता था। गेम खेलते खेलते उनकी दोस्ती हुई, दोस्ती प्रेम में बदल गई और प्रेम इस कदर आगे बढ़ा कि वो लड़की पाकिस्तान छोड़कर सरहद पार करके बिना किसी डॉक्यूमेंट्स के, वीज़ा पासपोर्ट के नेपाल के रास्ते भारत में आ गई और भारतीय लड़के के साथ रहने लगी बेंगलुरु में। ठीक है, सुरक्षा बलों को, हमारी जांच एजेंसियों को पता चला कि यहाँ पर इस तरीके से लोग रह रहे हैं तो उनको गिरफ्तार कर लिया गया है, पूछताछ चल रही है, इंक्वायरी आगे बढ़ रही है, सरकार वो अपना काम बखूबी कर रही है, करेगी। अब आप सभी युवाओं से मेरी एक सलाह है, मेरी एक राय है, और वो फिर मैं शायरी के माध्यम से ही समझाता हूँ। सरहद तुम्हें पुकारे तो तुम्हें आना ही होगा, सरहद तुम्हें पुकारे तो तुम्हें आना ही होगा, कर्ज अपनी मिट्टी का चुकाना ही होगा, देकर कुर्बानी अपने जिस्मो जां की तुम्हें मिटना भी होगा, तुम्हें मिटाना भी होगा। मतलब क्या है, मैं कहना क्या चाहता हूँ, मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप गेम खेलिए, प्रेम मोहब्बत अपनी जगह है, लेकिन सबसे बढ़कर के, खेल से बढ़ के, सब जिस्म जां से बढ़कर के हमारा देश है, देश से बढ़कर के कुछ नहीं है। तो आप लोग इस बात का ध्यान रखिए कि हमारा देश सर्वोपरि है और देश से बढ़कर के कुछ नहीं है। अगर ज़रूरत पड़ी तो हम अपने जान को बलिदान कर सकते हैं, अपने देश के लिए आगे बढ़ सकते हैं। दूसरी बात, यहाँ पर दो फैक्ट हैं। हो सकता है लड़की गलत हो, जासूस हो, और हो सकता है कि सच्ची मोहब्बत भी हो सकती है, क्योंकि आप लोग गदर मूवी देखे ही होंगे। गदर मूवी में किस तरह से हमारे सनी देओल साहब जाते हैं और पाकिस्तानी युवती से उनको प्रेम होता है और उसको लेकर के चले आते हैं भारत में। पूरे देश में पिक्चर सुपर हिट होती है, पूरे देश के लोग ताली बजाते हैं। तो फिल्मों को देख करके आप लोग इतने खुश होते हैं, तो जस्ट वही स्टोरी यहाँ पर भी आती दिख रही है। सेम टू सेम गदर वाली स्टोरी यहाँ पर भी आती दिख रही है। बस फर्क इतना है कि इन लड़कों ने और इस इस लड़के ने और इस लड़की ने रियल लाइफ में किया है और सनी देओल साहब ने फिल्म में किया है, मूवी में किया है, कैमरे में किया है। ये डिफरेंस है। अब सरकार को जो करना है वो अपना काम कर रही है, और मेरी व्यक्तिगत राय ये है कि अगर इन बच्चों की जांच में ये लोग ये युवक और युवती निर्दोष पाए जाते हैं तो इनको क्लीन चिट दिया जाए और इंटरनेशनल मैरिज एक्ट के तहत इनकी शादी करवा दी जाए और जांच को सही तरीके से किया जाए ताकि निर्दोष हों तो इनको सज़ा ना हो और अगर दोषी हों तो फिर भाई सज़ा तो देश से बढ़ के कुछ नहीं है, सज़ा मिलना स्वाभाविक है। तो आप सब लोग कुछ भी करिए, कोई भी काम करिए, अपने देश की सुरक्षा को हाँ देख करके, सोच करके, समझ करके कोई भी फैसला लीजिए। कहीं ऐसा ना हो कि हमारी छोटी सी भूल हमारे देश के लिए बड़ा खतरा बन जाए। और दूसरी बात, जब आप लोग फिल्मों को इस तरह से पसंद करते हैं, इस तरीके की फिल्मों को, तो वही फिल्में हमारे समाज में आती हैं और उन्हीं फिल्मों को हमारे देश के बच्चे एक्सेप्ट करते हैं, सुनते हैं और उसी के अकॉर्डिंग अनुसरण करने का कार्य करते हैं। तो ये कोई बहुत बड़ी इतना सोचने की ज़रूरत नहीं है जितना इस मैटर को तूल दिया जा रहा है। आप लोग आ, इस अपनी कमेंट को बताइएगा, अपनी राय को बताइएगा और सरकार अपना काम बखूबी कर रही है। दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात ये दूंगा, अपने युवाओं को सलाह दूंगा कि बच्चों, दोस्तों, मित्रों, आप लोग अंतर्राष्ट्रीय रिश्ते खुद ना बनाइए। अंतर्राष्ट्रीय रिश्ते बनाना सरकार का काम है, सरकार को अंतर्राष्ट्रीय रिश्ते बनाने दीजिए। आप अपना काम करिए, पढ़ाई लिखाई करिए, अपने जॉब पे फोकस करिए, अपने करियर पर ध्यान दीजिए। और अगर अंतर्राष्ट्रीय रिश्ते बनाना ही है तो कानूनी तरीके से बनाइए, जो उसका वैध तरीका है, वीज़ा पासपोर्ट के थ्रू सरकारी तरीके से बनाइए। गैर कानूनी बनाएंगे तो आप लोग फंसेंगे और फंसेंगे तो फिर कोई आपको बचाने वाला नहीं होगा। तो ये मेरी आप सबसे सलाह है। अपनी आपकी क्या राय है, आप क्या सोचते हैं इस मैटर पे, अपना कमेंट जरूर बताइएगा।